CBI की एक टीम मनाईए और विवेक बिंदरा के पीछे लगाईए ये कहा है सुप्रीम कोट ने पर क्यों? अब विवेक बिंदरा वैसे तक मोटिवेशनल स्पीकर है लेकिन कुछ महीने पहले पूरे यूट्यूब ने उनके खिलाफ कुछ वीडियो बना दिये थे मुद्धा शुरू किया था संदीप महिसुरी ने दिक्कत थी विवेक बिंदरा का बड़ा बिजनस का बिजनस मॉडल अब इस बिजनस मॉडल में कहा जाता था कि आप हमारा कोर्स खरी दिये आपको बड़े बड़े लोग लेक्चर देंगे सिखाएंगे और हर महीने अब 15,000 से लेकि एक लाग रुपे तकमा सकते हैं अगर ऐसा नहीं हुआ तो आपकी फीस रीफंड कर दी जाएगी अब ऐसा हुआ नहीं तो पूरे इंडिया से आने लगए शिकायते कुछ लोकल पुलिस में कुछ कोर्स में इसलिए कुछ शिकायत करताओं ने मिलके कुछ वकीलों को हायर किया और सुप्रीम कोट का ही दर्वाजा खट खटा दिया कोट में कहा गया कि एक सेंट्रलाइज एजनसी को ही इस काम पे लगाना चाहिए ताकि अलग लग राजियों में ये बार बार ना करना पड़े और जितने भी लोगों के साथ ये फ्रॉड हुआ है उनको एक पॉइंट ओफ कॉंटेक्ट दिया जाए जहां पे वो अपनी शिकायत दर्ज करवा सके विवेक बिंदरा के उपर सेक्शन 420, सेक्शन 406 के तहट बहुत सारी शिकायत ये दर्ज हो चुकी है और सुप्रीम कोट ने सीबी आई को कहा है कि 6 हफते के अंदर विवेक बिंदरा के उपर पूरी रिपोर्ट चाहिए